विस्फोट हुआ है, यानी टेक्नोलॉजी के आने से जो नॉलेज है उसका एक्सप्लोजन हुआ है। पहले क्या है, कुछ ही लोगों के हाथ में एक्सेस था, अभी टेक्नोलॉजी ने बहुत दूर तक पहुँचा दिया नॉलेज को, या जो भी नॉलेज को बिल्ड करना चाहे उसके पास संसाधन दे दिए। ये बात तो सुनने में सही लग रही है। व्हाट डज दिस मीन, इसका मतलब क्या है इन चार ऑप्शंस में से? एक्सेसिव इंफॉर्मेशन यानी अत्यधिक सूचना, या फिर हम कहें B option growth and expansion at high speed यानी उच्च गति पर वृद्धि एवं विस्तार, या फिर सी ऑप्शन जिसका मतलब है एनहेंस्ड नॉलेज यानी वर्धित ज्ञान, या एक्सप्लोसिव इंफॉर्मेशन यानी विस्फोटक सूचना। क्या मानेंगे आप इसका सही उत्तर, ये बताइए, बताइए फटाफट से आंसर कीजिए, तभी जाकर के हम बढ़ेंगे आगे। बहुत ही बढ़िया। हम्म, देखिए एक बार, अगर मैं बात करूँ technology has led to an explosion of knowledge का सिंपल मतलब है एक्सप्लोजन ऑफ नॉलेज यानी ज्ञान का विस्फोट हुआ है। किससे? प्रौद्योगिकी से। प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी से ज्ञान का विस्फोट हुआ है। दैट मींस नॉलेज की जो रीच है, जो एक्सपेंशन है, जो ग्रोथ है, वो हाई स्पीड से, स्पीड इतनी तेज है जिसकी हद नहीं है। हम इमेजिन नहीं कर सकते थे अब से 10 साल पहले कि ऐसे भी सब घरों में बैठे होंगे और कोई त्रिपुरा से देखेगा, कोई असम से देखेगा, कोई यूपी में कहीं से देखेगा, कोई किसी दूर गाँव से देखेगा, कोई दिल्ली से देख रहा है, कोई कहीं से, पूरे देश से हम जुड़े हुए हैं। या आप गूगल करेंगे कोई एक चीज और आपको हजारों आर्टिकल्स मिल जाएँगे, आप जितना चाहें नॉलेज को खंगाल सकते हैं, आपके ऊपर है। ठीक, तो ये नेगेटिव वे में नहीं पूछना, पूछा उसने कि एक्सप्लोजन ऑफ नॉलेज का मतलब ये नहीं है कि एक्सेसिव इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन एक्सेसिव है बट बात हो रही है नॉलेज की, तो जो नॉलेज बिल्ड करेगा इस इंफॉर्मेशन से उसको तो प्रॉपर उसमें रमना पड़ेगा, एक तरीके से उसको टाइम देना पड़ेगा, समझना पड़ेगा चीजों को। सिर्फ एक्सेसिव इंफॉर्मेशन को नॉलेज तो नहीं कहेंगे ना हम, तो उसे नॉलेज में कन्वर्ट करने के लिए आपको अपनी मेहनत करनी पड़ती है, इंफॉर्मेशन को उसको एक्सपीरियंसेस से जोड़ना पड़ता है। तो एक्सप्लोजन ऑफ नॉलेज का यहाँ मतलब है growth and expansion at high speed. भाई जब जो टेक्नोलॉजी है वो आई तो सिर्फ इंफॉर्मेशन थोड़ी आई, और भी बहुत सारे साधन क्रिएट हुए। आप देखते हैं जो स्कूल्स में भी इतनी सारी आईसीटी का हम यूज करने लग गए, और भी 70 तरह की चीजें आई। टेक्नोलॉजी का मतलब सिर्फ इंटरनेट तो नहीं है ना, और भी चीजें हैं। तो टेक्नोलॉजी ने क्या किया, ग्रोथ एंड एक्सपेंशन, जो दूर दूर तक रीच है उसको हाई स्पीड पर कर दिया। इसका सिंपल मतलब यही है, एनहेंस्ड नॉलेज, एक्सप्लोसिव इंफॉर्मेशन। अगर आप शब्द यहाँ पे इन वाक्यों को समझ करके, इस कथन को समझ करके समझ पा रहे हैं तो बी ऑप्शन बिल्कुल टू द पॉइंट डायरेक्ट है, इसमें कोई भी।